Hello everyone, welcome to Nayra study. अब आप सब कैसे हैं? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे और अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, मैं नायरा स्वागत करती हूं आप सबका आपके अपने YouTube channel Nayra study hub पर। आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो आपका हो जाता है विज्ञान सब्जेक्ट का deled 2nd semester का जो साइंस का पेपर है उसके लघु उत्तरीय प्रश्नों की सीरीज को पढ़ेंगे, जो आप लोगों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलते हैं आज की सीरीज का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन हो जाता है, मनुष्य में कितने प्रकार के दांत पाए जाते हैं, उनके नाम एवं कार्यों को संक्षेप में समझाएं। तो दांतों के प्रकारों को देख लेते हैं। मनुष्य में यानी मनुष्य के मुख में चार प्रकार के दांत पाए जाते हैं। पहला हो जाता है कुक्तक या छेदक दंत, उसके बाद रदनक या भेदक दंत, उसके बाद अग्रचवर्णक दंत और दाढ़ या चवर्णक। इसमें समझ लेते हैं, कुक्तक या छेदक दंत में ये दांत धारदार होते हैं। इनकी संख्या कितनी होती है? तो इनकी संख्या चार होती है। ये भोजन को छोटे-छोटे टुकड़ों में विभाजित करते हैं। रदनक या भेदक दंत, इन दांतों की संख्या कितनी होती है? तो दो दो होती है। ये दांत छेदक दांतों की अपेक्षा लंबे और नुकीले होते हैं। ये दांत भोजन को फाड़ने का कार्य करते हैं। उसके बाद हो जाता है अग्रचवर्णक दंत, इन दांतों के सिरे नुकीले होते हैं, परंतु केनाइन दांतों की अपेक्षा ये कम नुकीले होते हैं। इनकी संख्या चार चार होती है। इनका कार्य भोजन को कुचलना है। दाढ़ या चवर्णक, ये दांत मुख में पीछे की ओर होते हैं तथा आकार में चौकोर होते हैं। कैसे होते हैं? तो चौकोर होते हैं। इनके सिरे तेज धारदार होते हैं। इनका मुख्य कार्य भोजन को चबाना होता है। ये दांत अत्यंत मजबूत होते हैं। इनकी कुल संख्या छः छः होती है, ठीक है ना। अब देख लेते हैं भौतिक तथा रासायनिक परिवर्तन के अंतर को उदाहरण सहित समझाएं। अब यहाँ पे समझ लेते हैं भौतिक परिवर्तन क्या होता है, रासायनिक परिवर्तन क्या होता है। तो भौतिक परिवर्तन को पहले हम इस तरह से समझ लेते हैं कि जैसे जिस अवस्था में कोई चीज है और वो उसी अवस्था में फिर से आ जाए, यानी ये भौतिक परिवर्तन हुआ। लेकिन रासायनिक परिवर्तन में ये होता है जो चीज जैसे है फिर से वो उस अवस्था में वापस नहीं आ पाती। ये क्या होता है? तो ये रासायनिक परिवर्तन होता है। जैसे मान ले भौतिक परिवर्तन में आपने क्या किया, पानी को बर्फ बनने में रख दिया, ठीक है ना, वो बर्फ बन गया। उसके बाद आप फिर से निकालेंगे और उसको थोड़ी देर रखेंगे तो क्या हो जाएगा, वो फिर से पानी में परिवर्तित हो जाएगा। यानी ये क्या है, ये भौतिक परिवर्तन हो गया। अब रासायनिक परिवर्तन, जैसे आपने गन्ने का रस लिया और उसका क्या क्या सिरका बना लिया, तो क्या आप उस गन्ने के रस को पुनः प्राप्त कर सकते हैं? नहीं ना। इसी तरह आप समझ लें जैसे दूध से दही बन गया, तो आप फिर से क्या दही को दूध में कन्वर्ट कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे।
तो ये सब क्या है? ये रासायनिक परिवर्तन है। जैसे आपने कोई कागज का टुकड़ा लिया और उसको जला दिया, वो कागज का टुकड़ा राख बन गया। अब क्या आप उसे फिर से कागज के टुकड़े में उसको तब्दील कर सकते हैं, यानी उसको बदल सकते हैं? तो नहीं। तो ये सब क्या हो जाते हैं? ये रासायनिक परिवर्तन हो जाते हैं। तो आइए हम समझ लेते हैं भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन। भौतिक परिवर्तन में पदार्थ के भौतिक गुण अर्थात रंग, अवस्था या आकृति आदि में परिवर्तन हो जाता है, परंतु उसकी रचना में कोई अंतर नहीं आता है। रासायनिक परिवर्तन में पदार्थ के भौतिक गुण अर्थात रंग, अवस्था आदि सभी कुछ बदल जाते हैं और साथ ही पदार्थ की रचना भी पूर्ण रूप से बदल जाती है। वही चीज जो अभी हमने आपको बताया कि पूर्ण रूप से बदल जाती है और पुनः वो उस स्थिति में नहीं आती है। इस परिवर्तन में कोई नया पदार्थ निर्मित नहीं होता है। नया पदार्थ जैसे आपने पानी को रखा, बर्फ बन गया और बर्फ को थोड़ी देर के रख लिए रख दिया बाहर निकाल के, तो जब उसमें हवा लगी तो फिर से वो पानी बन गया, यानी कोई नई चीज नहीं बनी, जो चीज थी वही चीज बन गई। अब इसका जो इस परिवर्तन में नया पदार्थ निर्मित होता है। अब रासायनिक परिवर्तन में क्या होता है, जैसे गन्ने से रस बना, रस से सिरका बन गया। अब सिरके से क्या होता है, गन्ने के रस में परिवर्तित नहीं होता है, लेकिन रस से वो क्या हुआ, सिरका बन गया, या दूध से वो दही बन गया, यानी नई चीज बनी है ना, और उसके बाद दही से दूध नहीं बन सकता। उसके बाद देख लेते हैं, कारण हटाए जाने पर पदार्थ अपनी मूल अवस्था को प्राप्त कर लेता है, यानी कारण जब हटाया गया तो वो क्या हुआ, वो अपनी मूल अवस्था में फिर से आ गया। और जो आपका रासायनिक परिवर्तन है, इसमें कारण हटाए जाने पर पदार्थ अपनी मूल अवस्था को प्राप्त नहीं कर पाता है। कि आपने कारण हटाया, यानी कि आपने क्या किया, कागज को जलाया और उसके बाद वो राख बन गए। अब आप कारण सोचो हटा रहे हैं और उसके बाद ये फिर से कागज बन जाए तो नहीं बनेगा, यानी कारण हटाने पर इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता, जिस अवस्था में वो आ चुका है फिर नहीं परिवर्तित होगा। इसमें पदार्थ के संगठन में कोई परिवर्तन नहीं होता है। और जो आपका रासायनिक परिवर्तन है तो उसमें क्या होता है, संगठन में परिवर्तन हो जाता है। फिफ्थ नंबर पर है आपका जो भौतिक परिवर्तन है, उसमें भार में कोई अंतर नहीं आता है। और जो रासायनिक परिवर्तन है, इसमें वस्तु के भार में अंतर नया पदार्थ बनने के कारण आ जाता है। अब भार में तो अंतर आएगा ना, जैसे मान लीजिए आपने दूध से दही बनाया, ठीक है, उसमें मट्ठा भी बना, घी भी निकला, तो क्या हुआ, उसमें कुछ तो भार में कमी आई, प्लस आपने देखा कि कागज़ जला, कागज़ कुछ वजन होता है, उसके बाद जब राख बनी तो उसमें क्या हुआ, वजन कम हुआ ना, तो इस तरह से इसके भार में भी कमी आती है। भौतिक परिवर्तन में ताप और विद्युत से वस्तु की रचना में कोई परिवर्तन नहीं आता है और वस्तु की रचना प्रकाश एवं विद्युत से परिवर्तन आता है, यानी रासायनिक परिवर्तन में परिवर्तन आ जाता है। दाब के प्रभाव से पदार्थों का केवल आकार एवं स्वरूप बदलता है, यानी भौतिक परिवर्तन में आप जब दाब लगाएंगे तो उस पर क्या होगा, केवल आकार और स्वरूप बदलता है, लेकिन वो पूरी तरह से नहीं बदलता है। लेकिन अधिक दबाव पर पदार्थ बनते हैं। क्या होता है, अधिक दाब पर नए पदार्थ बन जाते हैं। जब आप अधिक दाब लगाएंगे तो क्या होगा, रासायनिक परिवर्तन में नए पदार्थ बन जाएंगे। अब जैसे आपने आ, क्या किया, आपको पता है दूध से जो मट्ठा निकाला जाता है उसमें क्या किया जाता है, बहुत ज़्यादा उसमें प्रक्रिया करनी पड़ती है, बहुत उसमें दाब डालना पड़ता है, उसके बाद दूध से मट्ठा और घी निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो क्या हुआ कि जब इसमें आपने दाब डाला तो उसमें नया पदार्थ बनके आ गया सामने। अब सोचो वो जो नया पदार्थ है उसको पुनः आप उसी में कन्वर्ट कर दो तो इम्पॉसिबल है ना। तो इस तरह से आपका भौतिक और रासायनिक परिवर्तन हो जाता है। आप चाहें तो ये किताबी भाषा लिख सकते हैं और आप चाहें जैसा मैंने आपको समझाया उस तरह से भी आप लोग लिख सकते हैं। I hope आप लोगों को क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ध्वनि प्रदूषण से हानिकारक प्रभाव बताएं। सामान्य बातचीत की ध्वनि से तीव्र ध्वनि शोर कहलाती है। शोर एक अवांछनीय ध्वनि है, अतः शोर ही ध्वनि प्रदूषण कहलाता है। ध्वनि प्रदूषण के प्रमुख स्रोत हो जाते हैं उद्योग धंधे तथा मशीनें हो जाती हैं। इनसे क्या होता है, जो उद्योग धंधे और मशीनें होती हैं इनमें बहुत ज़्यादा आवाज़ें आती है ना, जैसे परिवहन के साधन जैसे वायुयान, रेलगाड़ी, मोटर, बस, ये सब हो जाते हैं। मनोरंजन के साधन में cinema, radio, transistor, tape recorder, television आदि हो जाते हैं। सामाजिक क्रियाकलाप जैसे दीपावली, दशहरा आदि त्योहारों पर तथा विवाह शादियों में पटाखे चुड़ाना, चुनाव तथा हड़ताल आदि के समय लाउड स्पीकरों द्वारा तेज आवाज में भाषण देना, रात्रि जागरण आदि हो जाते हैं। ध्वनि प्रदूषण के हानिकारक प्रभाव, अब इसका प्रभाव क्या पड़ता है इसको भी समझ लेते हैं। तो तीव्र यानी तेज ध्वनि स्वास्थ्य पर विपरीत प्रभाव डालती है, यानी गलत प्रभाव, उल्टा प्रभाव डालती है, है ना। और कार्य करने की क्षमता को घटाती है। शोर और बहरापन, हृदय रोग, बेचैनी जैसे रोग हो जाते हैं। शोर का प्रभाव मनुष्य के स्नायु तंत्र पर भी पड़ता है। शोर से रात्रि में देखने की क्षमता में कमी हो जाती है। रंगों की पहचान में कमी जैसे प्रभाव भी देखे गए हैं। शोर हृदय, मस्तिष्क के अतिरिक्त यकृत को भी नुकसान पहुंचाता है। 90 डेसिबल से अधिक की ध्वनि मनुष्य के लिए हानिकारक होती है। इस तरह से आपका हो जाता है। अब देख लेते हैं नाभिकीय ऊर्जा क्या है, इसका उपयोग समझाएं। ये आपका 2021, 2020, 2019 सेकेंड पेपर, क्योंकि कई बार ऐसा हुआ कि पेपर दो बार हुए हैं तो उसमें सेकंड आपका हो जाता है 2019 फर्स्ट, तो इस तरह से आपके हो जाते हैं। अब इसमें देख लेते हैं नाभिकीय ऊर्जा है क्या। नाभिकीय ऊर्जा रेडियो पदार्थों से नाभिकों के विघटन अथवा संलयन से मुक्त ऊर्जा को नाभिकीय ऊर्जा कहते हैं। जब यूरेनियम के नाभिकों पर कम गति के न्यूट्रॉनों की बमबारी करते हैं तो यूरेनियम नाभिक दो हल्के नाभिकों में टूट जाता है तथा इस प्रक्रिया में अपार ऊर्जा प्राप्त होती है। इस नाभिकीय नाभिकीय यानी इस प्रक्रिया को नाभिकीय विखंडन कहते हैं तथा जिस निकाय में नाभिकीय विखंडन द्वारा ऊर्जा उत्पन्न की जाती है उसे नाभिकीय भट्टी अथवा न्यूक्लियर रिएक्टर कहते हैं। नियंत्रित नाभिकीय अभिक्रियाओं के परिणाम स्वरूप प्राप्त ऊर्जा नाभिकीय ऊर्जा या परमाणु ऊर्जा कहलाती है। दो प्रकार की नाभिकीय अभिक्रियाओं से नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त हो सकती है, नाभिकीय संलयन एवं नाभिकीय विखंडन। किंतु वर्तमान समय में सभी वाणिज्यिक परमाणु ऊर्जा इकाइयां नाभिकीय विखंडन पर ही आधारित हैं। सन 2009 में विश्व की संपूर्ण विद्युत शक्ति का 13 से 14 प्रतिशत भाग नाभिकीय ऊर्जा से प्राप्त हुआ है। इसका उपयोग विद्युत उत्पादन में किया जाता है। हमारे देश में तारापुर महाराष्ट्र, कोटा राजस्थान, कलपक्कम तमिलनाडु तथा नरोरा नरोरा उत्तर प्रदेश में परमाणु ऊर्जा केंद्र है, जहां नाभिकीय रिएक्टरों से ऊर्जा प्राप्त करके विद्युत उत्पादन किया जा रहा है। प्राकृतिक आपदा तथा मानवकृत आपदा में अंतर बताएं। प्राकृतिक आपदाएं विभिन्न प्राकृतिक शक्तियों के कारण उत्पन्न होती हैं। इन आपदाओं की पूर्ण एवं सत्य भविष्यवाणी करना संभव है, जैसे भूकंप, सुनामी, बादलों का फटना, विस्फोट, ज्वालामुखी आदि हो जाते हैं। मानवकृत आपदाएं मानव के के कुप्रबंध अथवा दुष्कर्मों के कारण उत्पन्न होती हैं। इन आपदाओं की भविष्यवाणी और पूर्वानुमान संभव है, जैसे आग, परमाणु आपदाएं, आतंकवादी गतिविधियां आदि हो जाती हैं। धातुओं की चार विशेषताएं बताएं। धातुओं की मुख्य विशेषताएं निम्नलिखित हो जाती हैं। शुद्ध रूप से धातु की सतह चमकदार होती है। धातु के इस गुणधर्म को धात्विक चमक कहते हैं। धातुएं सामान्यतः कठोर होती हैं। प्रत्येक धातु की कठोरता अलग-अलग होती है। कुछ धातुओं को पीटकर पतली चादर बनाया जा सकता है। इस गुणधर्म को आघातवर्धनीयता कहते हैं। सोना तथा चांदी सबसे अधिक आघातवर्धनीय है। आघातवर्धनीय क्यों है? क्योंकि देख आपने देखा होगा कि जो सोने की जो डिजाइन होती है वो कितनी बारीक बारीक बनाई जाती है, लेकिन ये किस लिए बन जाती है? क्योंकि ये आघातवर्धनीयता के कारण बन जाती है। इसके बहुत पतले पतले तार बनाए जा सकते हैं, इसमें तन्यता होती है। धातु के पतले तार के रूप में खींचने की क्षमता को तन्यता कहते हैं। देखिए वही चीज आ गई। सोना सबसे अधिक तन्य धातु है। अगर क्वेश्चन आ जाता है सबसे अधिक तन्य धातु कौन है, तो सोना, क्योंकि आपने देखा होगा चांदी से भी पतले उससे तार बन जाते हैं, है ना। उसके बाद क्वेश्चन हो जाता है मृदा प्रदूषण के स्रोत एवं प्रभाव लिखिए। मृदा प्रदूषण घरेलू अपशिष्ट कूड़ा कचरा, डिटर्जेंट उपयोग में लाई जाने वाली पॉलीथीन, बाढ़ और तूफान द्वारा भूमि की उर्वरा सतह का बह जाना, मृदा प्रदूषण के प्रभाव, मृदा प्रदूषण के कारण फसल उत्पादन कम होता है। सेकंड हो जाता है गंदगी पर अनेक प्रकार के कीट तथा मक्खियां पनपती हैं। मनुष्य के श्वसन तंत्र का नामांकित चित्र बनाए। 2020 में भी ये क्वेश्चन आया हुआ है और 2017 में भी आया हुआ है, इसलिए आप लोगों के लिए वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको समझ लेते हैं। यहाँ पे देखिए आप इस तरह से बहुत ही अच्छे से इसको बना सकते हैं, ये कोई टफ नहीं होता है, बस ये है कि थोड़ा सा आप लोगों को क्या करना होगा, थोड़ी सी प्रैक्टिस आप लोगों को करनी होगी, ठीक है ना। तो आप दो से तीन बार बनाएंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा और आप लोग बहुत अच्छे से बना पाएंगे। देखिए नासा मार्ग हो जाता है, कंठछंद हो जाता है, श्वसन नाल हो जाता है, श्वसनी, मुख गुहा, ग्रसनी और श्वास नलिकाएं ये हो जाती हैं। देखिए यहाँ पे ये फेफड़ा हो जाता है, उसके बाद फुफ्फुस सिरा है, ये हृदय है, फुफ्फुस धमनी। इस तरह से आप बहुत अच्छे से बना सकते हैं इसको। I hope आप लोगों को सेशन अच्छा लग रहा होगा। अगर सेशन अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है, एक लाइक आप लोग ज़रूर करें। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, जिससे कोई भी वीडियोस आपसे ना छूटे, क्योंकि जितनी भी सीरीज़ कराएंगे आपकी पवन सीरीज़ हो जाती है, राजन सीरीज़ हो जाती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो जाते हैं, प्लस आपके जो 2016, 2017, 2018 में आए हुए पेपर, यानी कि 22 तक के जितने भी आपके पेपर आए हुए हैं सबको कराएंगे। और हमारे चैनल के माध्यम से आपको बेहतर से बेहतर नोट्स प्रोवाइड होंगे। इसलिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें इन सब चीज़ों को पाने के लिए, ठीक है ना। तो चलते हैं क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है सरल मशीनों के प्रकार बताएं। सरल मशीनों के प्रकार हो जाते हैं उत्तोलक, पेच, झुका तल, घिरनी, पहिया और धुरी। उत्तोलक, उत्तोलक एक मुड़ी हुई अथवा सीधी मजबूत छड़ होती है। इस छड़ को एक बिंदु के सापेक्ष घुमा सकते हैं। पेच स्क्रू, पेच स्क्रू वास्तव में झुके तल के समान होता है। किसी मोटर वाहन के पहिए को निकालने में उसके दुरादंड को उठाने के लिए स्क्रू जैक का प्रयोग किया जाता है। लकड़ी के दरवाजे, खिड़की व अलमारी बनाने में स्क्रू ड्राइवर की सहायता से इसमें पेच स्क्रू लगाए जाते हैं। झुका आनत तल यानी झुका तल, किसी समतल तख्ते को क्षैतिज तल से किसी न्यून कोण पर झुकाकर रखते हैं तो तख्ते का तल आनत तल कहलाता है। आनत तल का उपयोग भारी ड्रम को कम बल लगाकर ट्रक पर चढ़ा दिया जाता है। स्कूटर को सड़क से मकान के चबूतरे पर चढ़ाया जाता है। घरों की छत पर चढ़ने वाली सीढ़ी से छत पर चढ़ा जाता है। इस तरह से आपका इसका उपयोग हो जाता है। अब घिरनी देख लेते हैं। घिरनी क्या है?
ये आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है और इसको बहुत अच्छे से समझिएगा। घिरनी है कुएं से पानी निकालने के लिए गोल खांचेदार पहिए पर होकर रस्सी खींचते हैं, जिससे पानी ऊपर निकल आता है। यह पहिया ही घिरनी कहलाता है। घिरनी के उपयोग क्या है? किसी भारी चीज़ को उठाने के लिए आवश्यक बल को कम करने के लिए घिरनी का प्रयोग करते हैं। बल की दिशा बदलने में घिरनी का उपयोग करते हैं। पहिया पहिया एक सरल मशीन है जिससे भारी वस्तुओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जाता है। यह गोल होता है। उपयोग पहिएदार ट्राली या गाड़ी पर रखकर बोझ को बहुत कम बल लगाकर अधिक तेज गति से खींचा जा सकता है। मशीनों द्वारा सहायता। मशीनें निम्न प्रकार से हमारी सहायता करती हैं। मशीनों द्वारा बल को सुविधाजनक स्थान पर लगाकर कार्य को आसानी से और शीघ्रता से कर सकते हैं। भारी बोझ ढोने के लिए जहां कई व्यक्तियों की आवश्यकता होती है, वहीं पहिए वाले ठेले की सहायता से एक व्यक्ति द्वारा ही कार्य संपन्न किया जा सकता है। मशीनों द्वारा बल को उपयुक्त दिशा में लगाकर कार्य को आसान किया जा सकता है। अब देख लेते हैं प्रोकैरियोटिक तथा यूकैरियोटिक कोशिकाओं में अंतर स्पष्ट कीजिए। इसको समझ लेते हैं। प्रोकैरियोटिक कोशिका ये सरल कोशिका है, जैसे जीवाणु, विषाणु, माइक्रोप्लाज्मा, नीले हरे शैवाल आदि हो जाते हैं। केंद्रक अनुपस्थिति व अल्प विकसित होता है। श्वसन तंत्र जीव द्रव्य कहला कला में उपस्थित होता है। यूकैरियोटिक कोशिका यह जटिल कोशिका है, जैसे पादप एवं जंतु। इसमें केंद्रक उपस्थित होता है। श्वसन तंत्र माइटोकॉन्ड्रिया में उपस्थित होता है। उसके बाद देख लेते हैं उत्तोलक क्या है। उत्तोलक के प्रकारों का वर्णन कीजिए। उत्तोलक एक मुड़ी हुई अथवा सीधी मजबूत छड़ होती है। इस छड़ को एक बिंदु के सापेक्ष घुमा सकते हैं। उत्तोलक का यांत्रिक लाभ, उत्तोलक का यांत्रिक लाभ होता है भार बटे आयास बराबर आयास भुजा बराबर भार भुजा, ये हो जाता है। आलंब, जिस निश्चित बिंदु के चारों ओर उत्तोलक की छड़ स्वतंत्रता पूर्वक घूमती है उसे क्या कहते हैं? तो आलंब कहते हैं। आयाम या आयास, यहाँ पे आयास, उत्तोलक को उपयोग में लाने के लिए उस पर जो बल लगाया जाता है उसे आयाम या आयास कहते हैं। भार, उत्तोलक के द्वारा जो बोझ उठाया जाता है उसे ही हम भार कहते हैं। अब देख लेते हैं भार, आलंब और बल। प्रथम श्रेणी के उत्तोलक जो होते हैं उसमें क्या होता है, तो इस प्रकार के उत्तोलक में आलंब बीच में होता है, इसे एक और भार तथा दूसरी ओर आलंब होता है। अब आप इस तरह से समझ सकते हैं। हमने कहा था आपसे आभा आ, आभा आ, यानी कोई लड़की आभा नाम की है और उससे आप बुला रहे हैं तो आभा आ, इस तरह से आप याद रख सकते हैं। तो आभा यानी प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में जो बल होता है वो बीच में होता है। आप बीच से इसको याद रखेंगे तो आलंब ये आपका हो जाता है, यानी आभा का जो बड़ा आ हो जाता है वो आलंब हो जाता है। अब सेकेंड जो द्वितीय श्रेणी है उसमें भार बीच में होता है, यहाँ पे भार हो जाएगा द्वितीय श्रेणी में, ठीक है ना। तो वहां पे भार यानी आभा हो गया और आ तो आयाम होता है।
ठीक है ना। आयाम या आयास आप इसको इस तरह से याद रख सकते हैं, कभी आप कंफ्यूज नहीं होंगे। उसके बाद आपका हो जाता है प्रथम श्रेणी के उत्तोलक में, तो आपने देख लिया इसे यांत्रिक लाभ एक से अधिक, एक के बराबर या एक से कम भी हो सकता है। अब क्वेश्चन आपका जो बहुविकल्पीय टाइप हो जाता है, लघु टाइप क्वेश्चन हो जाते हैं, तो उसमें क्वेश्चन इस तरह के बनते हैं कि किस प्रकार के उत्तोलक में यांत्रिक लाभ एक से अधिक, एक के बराबर या एक से कम हो सकता है। तो आपको पता है प्रथम प्रकार के उत्तोलक में, या क्वेश्चन को किसी और तरह से घुमा के पूछ लिया, लेकिन जब आपको पता है कि प्रथम प्रकार के उत्तोलक में ऐसा होता है तो आप लिख पाएंगे। उदाहरण जैसे आपकी कैंची हो जाता है, कैंची, तराजू, हैंडपंप, सीसा, ढेकुली और कलम, नल की टोटी, ये सब हो जाते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे आयास, बल, आलम और भार, ये ये क्या हो जाता है, इसको देख लेते हैं। द्वितीय श्रेणी के उत्तोलक, इस प्रकार के उत्तोलकों के बीच में क्या होता है तो भार होता है। द्वितीय प्रकार के उत्तोलक में क्या होता है तो आभा, जैसे भी बताया आभा तो भार, भार बीच में हुआ ना, तो भार बीच में होता है। बल और एक और बल और आलंब होता है, यानी इधर आलंब और बल होता है और बीच में क्या होता है तो भार होता है, यानी द्वितीय प्रकार का उत्तोलक हो जाता है। एक पहिया वाला ठेला जैसे हो जाता है, ये इसका उदाहरण है किसका, तो द्वितीय प्रकार के उत्तोलक। अब तृतीय प्रकार के उत्तोलक की बात कर ली जाए तो इस प्रकार के उत्तोलक में एक सिरे पर आलंब तथा दूसरे सिरे पर भार होता है और बीच में क्या होता है, बीच में बल होता है, है ना, तो बीच में बल होता है। उदाहरण चिमटा, हल, फावड़ा आदि। तो आभा और आ, तो बल आयाम, है ना, आप बल भी कह सकते हैं, आयाम भी कह सकते हैं, तो आ से आप याद कर लें। उसके बाद हो जाता है निम्नलिखित के सूत्र एवं एक एक उपयोग लिखिए। विरंजक चूर्ण, अब ये आप लोगों के जो आपके लिए क्वेश्चन है ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसलिए आप लोग इसको बहुत अच्छे से रट लें, मतलब इसमें कुछ भी आपको छोड़ना नहीं है, बहुत अच्छे से कोई इसमें कमी नहीं रखनी है, मतलब इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में बनते ही बनते हैं, ठीक है ना। तो आपका जो क्वेश्चन है निम्नलिखित के सूत्र, यानी निम्नलिखित जो ये सूत्र हैं इसमें एक एक उपयोग इसका लिखिए। विरंजक चूर्ण, बेकिंग सोडा, धावन सोडा। विरंजक चूर्ण, bleaching powder C A O C L two, ये आपका हो जाता है। इसको आप बहुत अच्छे से याद कर लें, कई बार लिख लिख के देखेंगे तो आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएगा। कैल्शियम हाइपोक्लोराइट, इसका उपयोग पेयजल को शुद्ध करने में, वस्त्र व कागज उद्योग में विरंजक के रूप में। Baking soda N A H C O three, sodium bicarbonate, इसका उपयोग खाने की वस्तुओं में होता है, जैसे आपके ब्रेड हो जाते हैं, आपके बंद हो जाते हैं, पाव हो जाते हैं, उनको सबको क्या कहते हैं बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है।
धावन सोडा Na2CO3, इसका उपयोग कपड़े धुलने में किया जाता है। अब यहाँ पे आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, बेकिंग सोडा और धावन सोडा, आप इसको ऐसे याद रखेंगे, धावन मतलब धुलना, धा से धुलना होता है और धा से क्या होता है, धावन होता है। तो इसको कपड़े धुलने में उपयोग किया जाता है। देखिए धा से धुलना और धा से धावन। बेकिंग सोडा, आपने क्या किया, ब्रेड बनाए, तो ब्रेड क्या हुआ, बेकिंग, बा से ब्रेड और बा से, तो यानी किचन में जो यूज किया जाता है, यानी जैसे वो हो जाता है आपका बेकिंग सोडा। तो इस तरह से आप याद रखिएगा। और इसका जो नाम हो जाता है सोडियम बाइकार्बोनेट, यानी जो खाने वाला सोडा होता है उसका नाम होता है सोडियम बाइकार्बोनेट। और जो कपड़े धुलने वाला सोडा होता है उसको क्या कहते हैं, धावन सोडा, Na2CO3, ये आपका हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन है, प्रथम वर्ग के उत्तोलकों को उदाहरण सहित परिभाषित कीजिए। प्रथम वर्ग के उत्तोलक, इस वर्ग के उत्तोलक में आलंब, आयास तथा भार के बीच में होता है। क्या है, आभा आ, देखिए वही चीज फिर आ गई, फिर से समझ लेते हैं क्योंकि जितनी बार आप समझोगे चीजों को उतना अच्छा है। आलंब क्या है, जब प्रथम प्रकार के उत्तोलक की बात आए तो आलंब बीच में कर देना, ठीक है, और आभा भार और आयास आप इधर उधर कर देना, यानी ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा प्रथम वर्ग का उत्तोलक। तो इस तरह से चीजें आप लोग समझिएगा। I hope आप लोगों को सेशन अच्छा लगा होगा। अगर सेशन अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें और हो सके तो अपने फ्रेंड्स में भी वीडियो ज़रूर शेयर किया कीजिए, क्योंकि शेयर करने से क्या होता है कि हमारा एक परिवार है जो बड़ा होता है, ठीक है ना। तो इसलिए अपने परिवार को बड़ा करना है और अच्छे से अच्छा वर्क करना है, तो इसलिए आप लोग वीडियो को शेयर ज़रूर किया कीजिए। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कोई भी नोटिफिकेशन हो वो आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखें और स्टडी को कंटिन्यू करें। Thank you.